Success story of Dhirubhai Ambani in Hindi. Dhirubhai Ambani business जगत के गुरु। dhirubhai ambani जो बिजनेस के महारथी के नाम से जाने माने बिजनेसमैन हैं, जिन्होंने अपने बेहतरीन अंदाज से ठेले पर पकोड़े बेचने के सफर से एक रिलायंस इंडस्ट्री जैसी बड़ी कंपनी की स्थापना की थी। हालांकि ये सफर उनके लिए इतना आसान नहीं था, पर उनकी अद्भुत सोच ने उन्हें ये करने पर मजबूर कर दिया। वर्टिकल बार। बड़ा सोचो, जल्दी सोचो और बहुत आगे की सोचो, क्योंकि विचारों पर किसी का अधिकार नहीं होता, ऐसा मानना था हमारे dhirubhai ambani जी का। वर्टिकल बार। जी, आज हम dhirubhai ambani जी के बारे में बात करने जा रहे हैं। इससे पहले आपने हमारे यूट्यूब को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले सब्सक्राइब कर ले और हमारे यूट्यूब के साथ हमसे अच्छी तरह जुड़ जाए। वर्टिकल बार। dhirubhai ambani जी के अद्भुत सफलता की कहानी। इनका जन्म 28 दिसंबर 1932 को चोरवाड़ गुजरात में हुआ था। चोरवाड़ जो एक छोटा सा गांव जो मछली पकड़ने के लिए जाना जाता था। उनका पूरा नाम धीरजलाल गोवर्धन अंबानी है। वह तो बचपन में व्यापार नाम से इतने प्रभावित हुए कि उनके व्यापार करने का ठान लिया था और दिन रात उसी के ऊपर रिसर्च किया करते थे। और उन्होंने हाई स्कूल के बाद पढ़ाई छोड़ दी थी। उनका ऐसा मानना था कि दुनिया में पढ़े लिखे व्यक्ति बस ही पैसे नहीं कमा सकते, कोई भी पैसे कमा सकता है। उनकी इस सोच को कायम रखा वर्टिकल बार और उनके बिजनेस करने की सोच के चलते वह कुछ ना कुछ बड़ा करने के बारे में खोजते रहते हैं। एक बार की बात जब वह एक पेट्रोल पंप पर तीन सौ रुपये महीने की तनख्वाह पर काम करने करने लगे थे। उन्नीस टी एच में यह पैसे बहुत ज़्यादा कहलाते थे। वह पार्ट टाइम कोई ना कोई काम भी करते रहते थे। एक बार उन्हें एक खिलौने बेचने वाला मिला जो एक सौ रुपये का एक खिलौना बेचता था, तो उन्होंने उनसे पूछा कि आप खिलौने कितने में खरीदते हो। उस खिलौने वाले ने कहा, मैं दस खिलौने खरीदता हूँ तो सत्तर रुपये का पड़ जाता है। तभी उन्हें एक काम करने का सुझाव आया। वो उसी दुकानदार से मिलने पर वह dhirubhai बोले, मुझे खिलौने बेचने हैं, कितने का दोगे? दुकानदार ने सत्तर रुपए का एक बताया। उन्होंने एक ऑफर दिया कि मैं तुमसे एक सौ खिलौने खरीद लूंगा, तब कितने का लगाओगे? उसने बोला, पचास रुपए का लगा दूंगा। उन्होंने एक पकोड़े का ठेला खुलकर अपनी जर्नी को शुरू किया। कुछ साल तक पकोड़े बेचने के बाद 1948 में अपने भाई रमणिकलाल की मदद लेकर उनके साथ चले गए। वहां उन्होंने और भी कई कामों को अंजाम दिया।
Dhirubhai ने अपने पेट्रोल पंप पर काम करने वाले दोस्तों को एक काम करने की सलाह दी तो तो वह सभी मान गए और उनका ऑफर उन्हें बहुत पसंद आया। सुबह भी उसी दुकान से खिलौने खरीदने लगे तो dhirubhai को एक एक व्यक्ति से दो सौ रुपये का लाभ होता था और दस खिलौने से दो हजार रुपये का लाभ होने लगा। ऐसा करने से उनकी पैसिव इनकम जनरेट हो गई। कुछ साल काम करके फिर इन्होंने ए काम छोड़कर दूसरे काम मसाले और पॉलिएस्टर के काम अपने चचेरे भाई चंपकलाल के साथ मिलकर शुरू किया। कुछ साल इसमें मेहनत करने के बाद इनके बिजनेस का टर्नओवर वन जीरो शून्य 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 साल हो गया। फिर इन दोनों भाई के बीच में कुछ समस्या हो गई और इन दोनों के बिजनेस करने का तरीका भी अलग था, तो दोनों अलग हो गए। फिर इसके बाद टेलीकॉम इलेक्ट्रिसिटी ऑफ पेट्रोलियम में धीरे धीरे आते गए और इन कंपनियों को अच्छे मुकाम पर पहुंचाकर कुछ साल बाद उनका 6 जुलाई 2002 को निधन हो गया। लेकिन आज भी इनके बिजनेस करने के तरीके से लोग याद करते हैं। वर्टिकल बार।